Hello everyone, welcome again to learn with Dhritiman. तो आज हम करेंगे क्लास एट्थ में चैप्टर नंबर फोर के क्वेश्चन आंसर जो कि जनसंख्या से संबंधित है। तो चलिए बिना देरी के स्टार्ट करते हैं। यदि आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि जो भी आगे आने वाला वीडियो होता है उसकी सूचना आपको मिल पाए। क्वेश्चन वन देखिए, भारत में जनगणना का कार्य कब शुरू किया गया? भारत में जनगणना का कार्य कब शुरू किया गया? तो यह कार्य जो है 1872 ईस्वी से प्रारंभ किया गया, ठीक है। और आपको याद है कि जनगणना का कार्य जो है वो हर 10 वर्ष में किया जाता है। फिर देखें क्वेश्चन नंबर टू, सन 2011 की जनगणना के अनुसार rajasthan की कुल जनसंख्या कितनी है? सन 2011 की जनगणना के अनुसार rajasthan की कुल जनसंख्या कितनी थी? तो देखिए आंसर है 6.85 करोड़, जो भारत की जनसंख्या का 5.7% है। जनसंख्या परिवर्तन किसे कहते हैं? जनसंख्या परिवर्तन किसे कहते हैं? जनसंख्या का बढ़ना या घटना दोनों ही जनसंख्या परिवर्तन कहलाएगा, ठीक है। किसी निश्चित अवधि में जनसंख्या में जो भी चेंजमेंट आता है उसे ही जनसंख्या परिवर्तन कहेंगे। तो वहां पर जनसंख्या बढ़ती है तब भी जनसंख्या परिवर्तित होती है, घटती है तब भी जनसंख्या परिवर्तित होती है। जनसंख्या में धनात्मक वृद्धि कहा जाता है। तो जनसंख्या में धनात्मक वृद्धि जो है वो कहा जाता है किसी स्थान की जनसंख्या का एक वर्ष या एक दशक में पिछले वर्ष से बढ़ जाए। इसका अर्थ ये है, यहाँ पर ये कहा गया है कि किसी स्थान की जनसंख्या यदि एक वर्ष में या एक दशक में पिछले वर्ष की तुलना में यदि बढ़ती है तो जनसंख्या जो है वो धनात्मक वृद्धि में है। जनसंख्या में ऋणात्मक वृद्धि किसे कहा जाता है? तो बिल्कुल अपोजिट है जनसंख्या के धनात्मक वृद्धि का, कि किसी स्थान की जनसंख्या का एक वर्ष या एक दशक में पिछले वर्ष से कम होना जनसंख्या की ऋणात्मक वृद्धि कहा जाता है। 2011 की जनगणना के अनुसार राज्य की जनसंख्या वृद्धि दर कितनी हुई? 2011 की जनगणना के अनुसार राज्य की, rajasthan राज्य की जनसंख्या वृद्धि कितनी हुई? तो rajasthan की जनसंख्या जो है वो लगातार बढ़ रही है, ठीक है। तो यह 21.31% रही। 2011 की जनगणना के अनुसार rajasthan राज्य की जनसंख्या 21.31% से वृद्धि इसमें हुई।
rajasthan में जनसंख्या वृद्धि सर्वाधिक और सबसे कम किस ज़िले में रही? rajasthan में सबसे ज़्यादा जनसंख्या वृद्धि दर किस ज़िले में रही और सबसे कम किसमें रही? तो सबसे ज़्यादा जो है वो बाड़मेर ज़िले में रही बत्तीस दशमलव पाँच प्रतिशत और सबसे कम जो है वो गंगानगर में रही दस प्रतिशत। नेक्स्ट देखिए क्वेश्चन नंबर एट, जनसंख्या घनत्व क्या है? जनसंख्या घनत्व क्या है? एक स्थान के क्षेत्रफल पर निवास करने वाले लोगों की संख्या जो प्रति वर्ग किलोमीटर में देखी जाती है। तो एक स्थान के क्षेत्रफल पर निवास करने वाले लोगों की संख्या को ही जनसंख्या घनत्व कहा जाता है। rajasthan में जनसंख्या घनत्व कितना है? तो rajasthan में जनसंख्या का घनत्व 200 व्यक्ति प्रति वर्ग किलोमीटर है। इसका मतलब ये है कि rajasthan में प्रति वर्ग किलोमीटर पर औसतन 200 व्यक्ति जो है निवास करते हैं। rajasthan राज्य में जनसंख्या घनत्व सर्वाधिक किस ज़िले में है? तो सबसे ज़्यादा जनसंख्या घनत्व ये है जयपुर ज़िले में, पाँच सौ पचानवे व्यक्ति प्रति वर्ग किलोमीटर। तो ये सभी आंकड़े जो हैं 2011 की जनगणना के अनुसार लिए गए हैं। rajasthan में सबसे कम जनसंख्या घनत्व किस ज़िले में है? तो जयपुर में सबसे अधिक जनसंख्या घनत्व है और सबसे कम जनसंख्या घनत्व जैसलमेर में है, सत्रह व्यक्ति प्रति वर्ग किलोमीटर। rajasthan में उत्तरी पूर्वी rajasthan से पश्चिमी rajasthan में जनसंख्या कम है या अधिक है? तो हम सभी जानते हैं कि जो पश्चिमी rajasthan है, जो कि किससे संबंधित है? मरुस्थल से संबंधित है अत्यधिक, तो यहाँ पर कम जनसंख्या निवास करती है। वहीं पूर्वी rajasthan में रोज़गार के साधन है, पानी की पर्याप्त मात्रा है, तो इस वजह से वहाँ जनसंख्या अधिक निवास करती है। जयपुर ज़िले में राज्य की कुल जनसंख्या का कितना प्रतिशत रहता है? जयपुर ज़िले में rajasthan राज्य की कुल जनसंख्या का कितना प्रतिशत रहता है? तो पूरे rajasthan का 10 परसेंट जो है वह जयपुर ज़िले में निवास करता है। पश्चिमी मरुस्थलीय प्रदेश में 40 प्रतिशत जनसंख्या निवास करती है, जो कि कितने भूभाग पर निवास करती है? तो हमें ये तो पता चल गया कि पश्चिमी मरुस्थलीय प्रदेश में लगभग 40 परसेंट जनसंख्या निवास करती है, जो कि इकसठ प्रतिशत भूभाग पर निवास करती है। इकसठ प्रतिशत भूभाग पर 40 परसेंट के लगभग जनसंख्या निवास करती है। लिंगानुपात किसे कहा जाता है? लिंगानुपात किसे कहा जाता है? प्रति हज़ार पुरुषों पर स्त्रियों की संख्या ही लिंगानुपात कहलाती है।
2011 की जनगणना के अनुसार rajasthan का लिंगानुपात कितना है? तो प्रति हजार पुरुषों पर स्त्रियों की कितनी संख्या है, इसे लिंगानुपात कहते हैं और इससे हमें ये पता लगता है कि महिलाओं की स्थिति क्या है उस जिले में। तो 2011 की जनगणना के अनुसार पूरे rajasthan में यदि हम लिंगानुपात की बात करें तो 928 महिलाएं प्रति हजार पुरुष। नेक्स्ट देखिए क्वेश्चन नंबर 17 है, 2011 की जनगणना के अनुसार 6 वर्ष से कम आयु के बच्चों में लिंगानुपात कितना है? 2011 की जनगणना के अनुसार 6 वर्ष से कम आयु के बच्चों में लिंगानुपात कितना है? तो ये बहुत कम है और ये है 888। नेक्स्ट देखें, rajasthan में सर्वाधिक लिंगानुपात किस जिले में है? rajasthan में सर्वाधिक लिंगानुपात किस जिले में है? तो डूंगरपुर जिले में सर्वाधिक लिंगानुपात है, यानी कि यहाँ पर महिलाओं की संख्या अधिक है। नौ सौ चौरानवे महिलाएं जो हैं वो प्रति हजार पुरुष पर हैं। rajasthan में सबसे कम लिंगानुपात किस जिले में है? तो सबसे कम लिंगानुपात धौलपुर जिले में है, 846 महिलाएं प्रति हजार पुरुष। साक्षरता दर से क्या अभिप्राय है? साक्षरता दर से क्या अभिप्राय है? तो साक्षरता दर से अभिप्राय है किसी क्षेत्र या राज्य की कुल जनसंख्या में से पढ़ने लिखने में सक्षम जनसंख्या। जो पढ़े लिखे हैं तो उसी दर से हम पता लगाते हैं साक्षरता दर का। 2011 की जनगणना के अनुसार राज्य की कुल साक्षरता कितनी प्रतिशत है? 2011 की जनगणना के अनुसार राज्य की कुल साक्षरता कितनी प्रतिशत है? तो यह छियासठ दशमलव एक एक प्रतिशत है। ठीक है, ये एग्जाम में आया हुआ क्वेश्चन है कि 2011 की जनगणना के अनुसार राज्य की कुल साक्षरता दर कितनी है? छियासठ दशमलव एक एक प्रतिशत। rajasthan में सर्वाधिक साक्षरता वाला जिला कौन सा है? rajasthan में सर्वाधिक साक्षरता वाला जिला कौन सा है? तो वह जिला है कोटा जिला, और यहाँ पर छिहत्तर दशमलव छह प्रतिशत जो है यहाँ पर साक्षरता दर है। ठीक है, तो सबसे ज्यादा पढ़े लिखे जो हैं हमें कहाँ मिलेंगे? कोटा में। rajasthan में सबसे कम साक्षरता वाला जिला कौन सा है? तो सबसे कम साक्षरता वाला जिला है जालोर, और जहां पर चौवन दशमलव नौ प्रतिशत जो है यहाँ की साक्षरता दर है। rajasthan में पुरुषों की साक्षरता प्रतिशत कितना है? तो पुरुषों की साक्षरता प्रतिशत उन्यासी दशमलव एक नौ प्रतिशत है। ठीक है, छियासठ दशमलव एक एक प्रतिशत कुल साक्षरता में से उन्यासी दशमलव एक नौ प्रतिशत पुरुष साक्षरता है।
rajasthan में महिलाओं का साक्षरता प्रतिशत कितना है? तो याद रखिए, मैंने आपको बताया कि कुल साक्षरता छियासठ दशमलव एक एक प्रतिशत है, जिसमें पुरुषों की साक्षरता उन्यासी दशमलव एक नौ प्रतिशत है और महिलाओं की साक्षरता बावन दशमलव एक दो प्रतिशत है, जो कि पुरुषों की तुलना में काफी कम है। rajasthan में सर्वाधिक पुरुष साक्षरता व महिला साक्षरता किस जिले में है? तो यहाँ पर यह पूछा गया है कि सबसे ज्यादा पुरुष साक्षरता और सबसे ज्यादा महिला साक्षरता किस जिले में है? तो पुरुषों की बात करें तो झुंझुनू है और महिलाओं की बात करें तो कोटा जिला है। rajasthan में न्यूनतम साक्षरता पुरुषों की और महिलाओं की किस जिले में है? तो पुरुष साक्षरता जो कि कम है प्रतापगढ़ की और जालौर की महिला साक्षरता जो है वह कम है। ठीक है, जालौर में महिला साक्षरता सबसे कम मिलेगी और प्रतापगढ़ में पुरुष साक्षरता सबसे कम है। rajasthan में सर्वाधिक नगरीय जनसंख्या वाला जिला कौन सा है? rajasthan में सर्वाधिक नगरीय जनसंख्या वाला जिला कौन सा है? तो हमें पता है कि हमारे राज्य की ज्यादातर जनसंख्या जो है वो गाँव में निवास करती है। ठीक है, और यहाँ पर कोटा जो है, कोटे, कोटा जिले में नगरीय जनसंख्या जो है वो सबसे अधिक है। rajasthan में सबसे कम नगरीय जनसंख्या वाला जिला कौन सा है? सबसे अधिक कोटा में है और सबसे कम नगरीय जनसंख्या डूंगरपुर में है। ठीक है, डूंगरपुर एक ग्रामीण इलाके में आ जाता है। जनगणना 2011 के अनुसार राज्य की कितनी प्रतिशत जनसंख्या अनुसूचित जनजातियों की है? तो rajasthan में बहुत सारी जनजातियां निवास करती हैं। ठीक है, अधिकतर जो है वो गांवों में, पहाड़ों पे, जंगलों में निवास करती हैं और यहाँ पर तेरह दशमलव पाँच प्रतिशत जो जनसंख्या है वह अनुसूचित जनजातियों की है rajasthan राज्य में 2011 की जनगणना के अनुसार। rajasthan में कौन-कौन सी जनजातियां निवास करती हैं? rajasthan में कौन-कौन सी जनजातियां निवास करती हैं? तो यहाँ पर भील जनजाति, मीणा जनजाति, डामोर जनजाति, सांसी जनजाति, गरासिया, सहरिया जनजाति निवास करती है, जिसमें सबसे ज्यादा मीणा जनजाति आपको देखने को मिलेगी और यहाँ सबसे पुरानी प्राचीन जनजाति जो है वह है भील जनजाति। rajasthan में सर्वाधिक जनसंख्या किस जनजाति की है? तो अभी मैंने आपको बताया कि यहाँ मीणा जनजाति जो है उसकी जनसंख्या जो है वह सर्वाधिक है।
मीणा जनजाति मुख्यतः कहाँ निवास करती है? तो ये जनजाति जो है वो जयपुर, दौसा, सवाई माधोपुर, करौली, अलवर, उदयपुर, कोटा, बूंदी जिलों में निवास करती है। rajasthan की कौन सी जनजाति सबसे प्राचीन जनजाति है? rajasthan की ऐसी कौन सी जनजाति है जो सबसे प्राचीन है? तो वह है भील जनजाति। भील जनजाति कहाँ निवास करती है? भील जनजाति कहाँ निवास करती है? तो ये जनजाति जो है बांसवाड़ा, डूंगरपुर, प्रतापगढ़ और सिरोही ज़िले में निवास करती है। डामोर जनजाति मुख्यतः कहाँ निवास करती है? तो डामोर जनजाति जो है यह भी डा से डामोर और डा से डूंगरपुर। तो डूंगरपुर ज़िले के सीमलवाड़ा क्षेत्र में डामोर जनजाति निवास करती है। गरासिया जनजाति मुख्यतः कहाँ पाई जाती है? गरासिया जनजाति मुख्यतः कहाँ पाई जाती है? तो ये जनजाति जो है वो सिरोही ज़िले की आबू रोड एवं पिंडवाड़ा तहसील में पाई जाती है, ठीक है? यहाँ ये निवास करती है। सिरोही ज़िले की आबू रोड और पिंडवाड़ा तहसील में गरासिया जनजाति जो है वह मुख्यतः निवास करती है। सांसी जनजाति मुख्यतः कहाँ पाई जाती है? सांसी जनजाति जो है वह भरतपुर में निवास करती है। किस जनजाति को भारत सरकार ने आदिम जनजाति समूह की सूची में शामिल किया है? किस जनजाति को भारत सरकार ने आदिम जनजाति समूह की सूची में शामिल किया है? तो वह है शहरिया जनजाति। तो यहाँ आदिम जो जनजाति है उसका अर्थ क्या होता है? जो जनजाति हद से ज़्यादा पिछड़ी होती है उस जनजाति को हम आदिम जनजाति की श्रेणी में रखते हैं। तो सहरिया जनजाति जो है जिसे कि भारत सरकार ने आदिम जनजाति समूह की सूची में शामिल किया है। सहरिया जनजाति मुख्यतः किस ज़िले में निवास करती है? सहरिया जनजाति मुख्यतः किस ज़िले में निवास करती है? तो यह बारां ज़िले के शाहबाद और किशनगंज तहसील में सबसे ज़्यादा सहरिया जनजाति मिलेगी। तो ये चैप्टर जो है यहाँ पर complete होता है। इस चैप्टर में से 40 क्वेश्चन जो है वह निकल कर आए हैं और क्वेश्चन जो है आपके एग्ज़ाम में 100 परसेंट यहाँ से आएगा। ठीक है, जनसंख्या घनत्व के बारे में पूछा जा सकता है, कहाँ जनसंख्या घनत्व अधिक है, कहाँ कम है। इसी तरीके से कौन सी जनजाति जो है किस क्षेत्र में निवास करती है, साक्षरता दर के बारे में भी पूछा जा सकता है। तो आप इसे बहुत अच्छे से याद रखिएगा, बार-बार इन क्वेश्चन को पढ़िएगा, वीडियो बार-बार देखिएगा, तभी आपको ये चीजें याद होंगी। मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में चैप्टर फाइव के क्वेश्चन आंसर के साथ। Thank you.